हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल इजी मेथड में स्वागत है। आज की वीडियो में मैं कुछ ऐसे टिप्स शेयर करूंगी जिससे हमारा सिलाई का काम है वो बहुत आसान हो जाता है और हम अपने घर पर ही सिलाई का काम कर सकते हैं। ऐसे बहुत सिंपल टिप्स आपके साथ शेयर करूंगी जो बहुत हेल्पफुल होते हैं। हम अपना जो छोटे बच्चों की फ़्राक है, अपने सूट हैं, कुर्ती है, घर पर सिलाई बहुत इजी तरीके से कर सकें, उसके ही ऐसे आज टिप्स वीडियो में शेयर करूंगी। सबसे जो पहला मेरा टिप्स आ जाएगा, जहाँ पर आता है प्लेट, जहाँ जो चुनट बोलते हैं। कभी-कभी होता है कि उनमें हमें प्रॉब्लम आती है। जहाँ एक छोटा सा मैं टिप्स शेयर करूँगी, जहाँ पर ये देखिए जो धागा निकल के आता है, जिसमें से जब हम नॉर्मल सिलाई करते हैं तो ये धागा ना ज़्यादा ढीला होता है, ना ज़्यादा टाइट होता है, ना ज़्यादा ढीला होता है। तो जहाँ प्लेट डालने के लिए इसको सबसे पहले क्या करेंगे, जो इसका हाई टेंशन है इसको हम टाइट कर देंगे। इससे जो धागा है वो टाइट हो जाएगा। ये नंबर वाली जो प्लेट होती है इस पे नंबर लिखे होते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे लिखे होते हैं। जब हम नॉर्मल सिलाई करते हैं तो हमारी सिलाई होती है दो नंबर पे, जो बिल्कुल हम घर पर नॉर्मल सिलाई करते हैं। इसको करने के लिए क्या करेंगे, पाँच नंबर पर हम इसको घुमाकर कर देंगे। ये बिल्कुल धागा होता है वो ज़्यादा, इससे हमारी जो सिलाई होती है वो लंबे लंबे टाँके आते हैं। और जहाँ पर देखिए सिंपल सिलाई मैं कर रही हूँ अब, तो ये इसकी चोंटें हैं ना पीछे देखिए ऐसे ही पड़ती जा रही हैं, क्योंकि हमने दो चीज़ इसकी चेंज की थी। एक तो नंबर पाँच पर कर दी थी हमने सिलाई अपनी जो नॉर्मल आती है, और दूसरी था धागा, उसको हमने टाइट कर दिया था। तो इससे हमारा बिल्कुल नॉर्मल आ जाता है। जहाँ पर देखिए जो सिलाई आई थी उसके लंबे लंबे टाँके आए हैं, इसलिए दूसरे कलर पे मैंने लगा के आपको बताया। जहाँ पर देखिए चोंटे इस पर भी सेम कलर था, इसलिए मैंने दूसरे पे लगाया था। तो जहाँ पर देखिए कितने सफाई से प्लेट्स आ गई। ऐसा करने के बाद हम इसको फिर पक्की सिलाई जो होगी उससे भी एक बार सिलाई लगा देंगे। जब तो हम जो अपनी नॉर्मल है जो हमने टाइट किया था धागा धागा इसको हम फिर से नॉर्मल पे कर देंगे। ना ज़्यादा टाइट होगा ना ही ज़्यादा ढीला। और जहाँ पर जो फाइव नंबर पर हमने घुमाया था उसको फिर से दो नंबर पर लेकर आएंगे। ये हमारी नॉर्मल सिलाई होगी जो पक्की सिलाई होती है, क्योंकि पाँच नंबर पर जो धागा ढीला आता है तो उस, वो होते हैं हमारी कच्ची सिलाई। अब हमने कच्ची सिलाई लगानी हो तो भी हम पाँच नंबर पर करके फिर कच्ची सिलाई लगा देते हैं, जिसको रफ सिलाई बोलते हैं तो वो जो बाद में हम निकाल देते हैं। तो उसके बाद देखिए जहाँ पर पक्की एक बार सिलाई लगा देंगे तो ये चुनटे हैं बिल्कुल पक्के तरीके से अटैच हो जाएंगे। हम इसको अटैच फ्राक के साथ कर सकते हैं, ऐसे चुनटे हम सलवार पर भी बना सकते हैं, अपने लहंगे पर भी बना सकते हैं, शरारा आता है उस पर भी ऐसे बहुत इजी तरीके से बना सकते हैं। तो नेक्स्ट मेरा टिप्स आ गया जो रील को और जो होती है अपनी बोबिन्स होती है, क्योंकि हम जब एक बार एक कलर का काम करते हैं तो उसी कलर का हम बोबिन्स में ही अपने भर लेते हैं धागा। तो हम जब काम ख़त्म हो जाता है तो कभी-कभी वो बीच में काफ़ी रह जाता है, हम उसी रील के साथ इसको अटैच कर देंगे एक रबड़ बैंड की हेल्प से, ताकि हमें जब फिर से काम करना पड़े तो हमें जो रील है वो भी एक साथ अपनी बॉबिन्स के साथ मिल जाए। इसलिए एक रबड़ की हेल्प से बीच में निकाल कर ये देखिए ऐसे और अब रील के ऊपर रबड़ को हम लगा दें और ऐसे हम कहीं पर अपने रख सकते हैं किसी भी डब्बे में, तो हमें ये रील भी और बॉबिन्स भी एक कलर का धागा आराम से मिल जाएगा, ज़्यादा हमें ढूंढना नहीं पड़ेगा। तो बहुत इजी तरीके से हमें ये मिल जाता है। तो हम ऐसे छोटे छोटे टिप्स अपनाकर अपना काम है जो बहुत इजी कर सकते हैं और अपना टाइम भी बचा सकते हैं। अगर आपको मेरे टिप्स अच्छे लगे लाइक एंड शेयर करिए। जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। ये देखिए ऐसे हम जब रख देंगे ना एक साथ सब सामान को तो वो बहुत इजी हमें मिल जाता है। तो हम बहुत इजी हमें मिल जाएगा, तो हम बहुत जल्दी अपना काम कर लेंगे। तो मेरा नेक्स्ट टिप्स आ गया, जब हमारी मशीन होती है, कई बार क्या होता है हमारी मशीन है जो वो कभी-कभी ठीक काम नहीं करती, ख़राब सी होने लगती है। उसके एक लिए एक छोटा सा टिप्स है, जहाँ पर देखिए जो मशीन का आता है जहाँ पर जंग लग जाती है तो वो जहाँ से ना निकलना स्टार्ट हो जाता है। जंग लगने के बाद ये टूट टूट कर जहाँ से गिरने लगता है, ऐसे हमारी मशीन है जो वो ख़राब हो जाती है। तो इसके लिए टिप्स है, हम कच्चा आलू एक ले लें, उसको बीच में से कट कर दें दो पीस करके, इस पर जो मशीन का तेल आता है वो लगा दें।
मशीन का तेल लगाने से फिर हम अपनी मशीन को आलू से अच्छी तरह से साफ़ करें। ऐसे इसको रगड़ रगड़ कर हम अच्छी तरह से साफ़ कर लें। जहाँ पर जंग लगा है वहाँ से, जहाँ पर नहीं लगा वहाँ पर भी हम आलू को ऐसे अच्छी तरह से रगड़ दें। इससे जो हमारा जंग लगा हुआ पार्ट है वो आगे नहीं बढ़ेगा, बस वहीं पर ठीक हो जाएगा, रुक जाएगा और जो आगे जंग भी नहीं लगेगा। तो हमारी ऐसे मशीन काफ़ी सालों तक नई की नई ही बनी रहेगी, क्योंकि ऐसे ख़राब नहीं होगी। नहीं तो क्या होता है कि ख़राब हो जाती है। तो ऐसे एक छोटा सा टिप्स आलू का ही लेकर हम अपनी मशीन को काफ़ी सालों साल तक अच्छी तरह से रख सकते हैं। तो ऐसे हम सारी मशीन को आलू की हेल्प से अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। और इसको आलू से अच्छी तरह साफ़ करने के बाद एक दो घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें। और छोड़ने के बाद अच्छी तरह जब साफ़ होगी तो इसको एक घंटे छोड़ने के बाद हम कॉटन से या टिश्यू पेपर से अच्छी तरह से साफ़ कर लें। तो ऐसे हमारी मशीन है जो बहुत जंग लगने से बच जाती है। ये छोटा सा टिप्स है, लेकिन हम अपनाकर अपना काम बहुत इजी कर सकते हैं और हम अपनी मशीन को भी अच्छा और सुंदर रख सकते हैं। आपको टिप्स कैसे लगे कमेंट बॉक्स में बताएं।